आज हर्याना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है। हर्याना की जन्ता ने नया इतिहास रच दिया है। शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी। हर्याना का गठन 1966 में हुआ था। इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्जों ने इस राज्ये का नेत्रूत्व किया। शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्ये के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा हिंदुस्तान जानता है। एक जमाना था हर्याना के इन दिग्ज नेताओं का नाम पुरे देश में चर्चा में रहता था। हर्याना में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दस चुनाव में हर्याना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली। लेकिन इस बार हर्याना के लोगों ने जो किया है वो अभूत पूर्व है। वो पहले कभी नहीं हुआ। पहली बार ऐसा हुआ है। जब दो कारेकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कारेकाल पूरा करने वाली किसी सरकार को हर्याना में फिर से मोका मिला हो यह भारतिये जन्ता पार्टी को तीसरी बार मोका मिला है। यहां के लोगों ने सुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढ़ाई बलकि हमें सीटेपी जाजा दी हैं और वोट्षेर भी जाजा दिया है ऐसा लगता है हर्याणा के लोगों ने छप पर फार कर वोट दिया है इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगे